आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम चलिए डिस्कस करते हैं कुछ अच्छे आर्टिकल। तो पहला आर्टिकल है कर कटौती के बाद जो अपने कारपोरेट टैक्स में कुछ कटौती की गई है तो उससे संबंधित ये आर्टिकल है कि जैसे कि ये कुछ मतलब सरकार के एक बहुत ही काफ़ी कह सकते हैं कि सुधारात्मक कदम हो सकता है, ये बहुत ही अच्छा कदम रहा होगा कि जैसे कि वर्तमान समय हमारी अर्थव्यवस्था मंदी की दिशा में चल रही है तो उसी उस दृष्टिकोण से ये जो है तो ये टैक्स में कटौती की है, जिससे कि एक प्रकार से जो तो कंपनियों को भी कुछ विश्वास का माहौल क्रिएट हुआ होगा और वहीं जो है तो हमारी अर्थव्यवस्था को इससे काफ़ी मतलब बूस्ट मिलेगा। जैसे कि इसमें सरकार ने कुछ रियायत दी है कि जो मतलब कि ऐसी भारतीय कंपनियाँ जो कि कोई भी फ़ायदा सरकार का नहीं ले रही हैं तो वो भी अब जो है तो उनको सिर्फ और सिर्फ बाईस फ़ीसदी का ही टैक्स चुकाना होगा। तो इससे थोड़ा सा उनको भी प्रोत्साहित किया गया है। वही जो है तो बड़ी कंपनी है तो उनके लिए भी अधिभार और उपकर समेत जो है तो प्रभावी दर है तो उसको लगभग thirty four point nine four percent से कम करके उसको twenty five point one seven percent कर दिया गया है। तो साथ ही जो कंपनियां अक्टूबर में उसके बाद जो है तो विनिर्माण क्षेत्र में आ रही हैं, अक्टूबर के बाद जो आ रही हैं तो उनको भी इकतीस मार्च 2023 तक उत्पादन और शुरू कर करेंगे यदि, तो उनको भी लगभग लगभग जो है तो सेवनटीन पॉइंट ज़ीरो वन फ़ीसदी का कारपोरेट टैक्स दर ही चुकाना होगा। यानी कि बहुत मतलब कि काफ़ी रियायत दे दिया गया है इससे सरकार द्वारा। तो इससे मतलब निश्चित तौर पे जो है तो इंडस्ट्री क्षेत्र है तो उसको एक सकारात्मक काफ़ी सकारात्मक माहौल जाएगा। तो साथ ही जो है तो ये जो जो सरकार का ये राहत भरा इंडस्ट्री क्षेत्र के लिए कदम है तो ये जो है तो बहुत ही इसको अच्छा इनिशिएटिव माना जा सकता है डायरेक्ट टैक्स के उस पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि सरकार के अब तक का बहुत बड़ा इसको सुधार माना जा सकता है कारपोरेट टैक्स की कमी के उस पर। और जो इससे क्या होगा कि अब जो बाज़ार है तो उसमें विश्वास का माहौल निश्चित तौर पे क्रिए क्रिएट होगा ना, तो जिससे जो है तो कारोबारी जगत हो तो इसमें निवेश करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित होंगे, क्योंकि यहाँ पर सब टैक्स भी मतलब कि वैश्विक जो प्रतिस्पर्धा था तो उसमें मतलब कि एक प्रकार से काफ़ी कम है, तो ज़्यादा मतलब कि निवेश बढ़ने के आसार यहाँ पास व्यक्त हो रहे हैं। वहीं जो है जैसे कि और एक इससे ये भी फ़ायदा होगा कि जो कंपनियां हैं तो उनके पास अब क्या होगा टैक्स कम लगेगा तो उनके पास अब जो है तो नकद भी ज़्यादा मतलब कि सेव ज़्यादा कर पाएंगे। तो इससे क्या होगा कि बाज़ार में मतलब कि मनी फ्लो होगी, तो इसका भी एडवांटेज इकोनॉमी अपनी बूस्ट होगी इससे, और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट में भी मतलब कि बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, उसमें भी एक मतलब एक सकारात्मक ये भी पॉइंट हो सकता है। वहीं तीसरा इससे ये भी फ़ायदा हो सकता है कि जो कमी से तो जो तीसरा है कि जो दर में कमी की गई है उसके तो जो है तो डायरेक्ट टैक्स वगैरह है तो उनके ढांचे को जो है सहज और सुसंगत बनाने की भी जो दिशा में ये जो कदम सरकार को उठाए गए हैं तो काफ़ी मतलब कि एक प्रकार से संदेश भी है कि कारोबारी क्षेत्र में को लेकर के सरकार कितना ज़्यादा गंभीर है। सरकार की एक प्रतिबद्धता को भी व्यक्त करता है कि जिस प्रकार से ease ease of doing business में सरकार मतलब कि उसमें काफ़ी कुछ ज़्यादा प्रयास कर रही है, तो उसी के दृष्टिकोण से इसको भी देखा जा सकता है। साथ ही जो चौथा पॉइंट यहाँ पास राइटर की तरफ से बताया गया, जो बताया गया है कि जो ये टैक्स में कमी, कारपोरेट टैक्स में कटौती की गई है, तो इससे क्या होगा कि जो ये भारत जो है तो एक प्रकार से प्रतिस्पर्धी देशों की कैटेगरी में आ जाएगा निवेश के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाएगा निवेश में। जिस प्रकार से जैसे और यहाँ पर चीन से भी बहुत सी कंपनियाँ बाहर जा रही हैं, तो उसमें भी एक प्रकार से भारत एक आकर्षक कारोबारी केंद्र के रूप में उभरेगा यहाँ पास जो कम कटौती से। क्योंकि जैसे उदाहरण के लिए देखा जाए कि वियतनाम हो गया, थाईलैंड हो गए, तो यहाँ पास लगभग बीस फीसदी कारपोरेट टैक्स वगैरह है, वहीं इंडोनेशिया में पच्चीस फीसदी कारपोरेट टैक्स है। तो उस दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो भारत जो है तो अब जो है तो कारोबार के दृष्टिकोण से बहुत ही मतलब कि एक प्रकार से सकारा अनुकूल बाज़ार के रूप में उभरेगा इस सरकार के इस कदम से। लेकिन अब सवाल ये भी है कि कारपोरेट टैक्स को तो निश्चित तौर पे इससे बूस्ट मिलेगा, लेकिन यहाँ पर सभी इसकी कोई मतलब कि कह सकते हैं कि डायरेक्ट इसको ये नहीं कहा जा सकता है कि इसके इम्पैक्ट जो है तो कितना जल्दी कैसे देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर सरकार की जो राजकोषीय स्थिति की बात की जाए तो इससे सरकार के जो है तो राजकोषीय घाटे में 1.45 लाख करोड़ रुपए का घाटा मतलब कि इससे होगा, राजस्व हानि होगी, जो कि मतलब कि भविष्य में जो है तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कंपनियों को कीमत कम करने और एक हद तक की मांग बहाल करने में तो मदद मिलेगी, लेकिन जो है तो जो इसमें जो हमारा सरकार का राजकोषीय जो घाटा होगा तो मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि असंतुलन की स्थिति में हो जाएगा। जिस सरकार ने जो है तो अभी मतलब कि एक राजकोषीय अनुशासन सरकार का बहुत ही अच्छा रहा है, जो कि three point three three point four के आसपास था। तो इससे जो है तो कुछ अर्थशास्त्रियों ने ये भी मतलब कि इससे आशंका व्यक्त की है कि जो कारपोरेट कर कटौती जो की गई है सरकार के द्वारा, तो उससे जो अपना राजकोषीय घाटा है, तो जो राजकोषीय घाटा है तो वो जीडीपी का लगभग चार फीसदी रहने के उन्होंने अंदेशा व्यक्त किए हैं। लगभग लगभग मतलब कि बहुत मतलब कि पॉइंट फोर से फाइव फीसदी तक ये बढ़ जाएगा राजकोषीय घाटा, जो कि एक प्रकार से सरकार के लिए बहुत ही चुनौती चुनौतीपूर्ण कदम हो सकता है। क्योंकि यदि इस वर्तमान संदर्भ में देखा जाए तो जो टैक्स कलेक्शन भी ज़्यादा नहीं हो रहा है <coughs> सॉरी टैक्स कलेक्शन भी जो है तो अपेक्षा के अनुरूप नहीं हो रहा है। तो ये जो है तो सरकार को जो अपना जो टारगेट करना, राजस्व को जो उसका टारगेट है तो उसको अचीव करना थोड़ा काफ़ी असंभव सा प्रतीत हो रहा है। ये इकोनॉमिस्ट की ऐसे आशंका है। तो वहीं जो ये जटिल राजकोषीय स्थिति है तो एक प्रकार से जटिलता बढ़ ही जाएगी इस कलेक्शन को लेकर के सरकार की चुनौती एक प्रकार से बढ़ ही जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो है तो कम, और साथ ही साथ सरकार की तो ये बढ़ेगी, और इससे जो है तो जो कम कलेक्शन होगा टैक्स का, तो उससे जो जो राज्य के हिस्से में भी कम जाएगा, तो उनको भी एक प्रकार से कम ही मिलेगा तो एक प्रकार से वहाँ भी प्रेशर का माहौल क्रिएट होगा। और साथ ही साथ केंद्र और राज्य दोनों को राजकोषीय घाटे में इससे मतलब कि दोनों ही का राजकोषीय घाटा जो है तो उसमें वृद्धि होगी। और साथ ही साथ सरकार तंत्र में तो जो जमा राशि उसका इस्तेमाल करेगी, लेकिन जो ब्याज दर के साथ साथ जो निजी क्षेत्र उनकी आर्थिक गतिविधियों पर इसका निश्चित तौर पर असर होगा। हालांकि जो उच्च सरकारी घाटे हैं तो उनके कारण जो है तो पारेषण भी जो है तो बाधित होगा अपना, और साथ ही साथ जैसे कि अब यहाँ पर से राइटर ने कुछ सजेशन दिया है, जैसे सरकार के जो ये अपने बजट में कुछ आंकड़े सरकार ने फिक्स किए थे कि अपने राजकोषीय घाटा का टारगेट क्या है, क्या कैसी चीज़, लेकिन जो आर्थिक मंदी के समय में अब सरकार को अपने कुछ रणनीति में बदलाव करना पड़ा है, तो उस हिसाब से अब सरकार को अपने राजकोषीय सुदृढ़ीकरण सुदृढ़ीकरण का भी एक नया ढांचा पेश करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो पुराने बजट के आंकड़े थे वो तो प्रासंगिकता खो चुके हैं, क्योंकि उसमें काफ़ी कुछ सरकार ने मॉडिफिकेशन कर दिया है, तब उसको एक नए सिरे से देखने की ज़रूरत यहाँ पास व्यक्त की गई है। इससे क्या होगा कि जब एक सही आंकड़े सामने आएंगे तो उससे जो है तो लोगों का तंत्र में भरोसा भी होगा, इससे विश्वास बढ़ेगा। साथ ही साथ जो है तो मौद्रिक नीति समिति है उसको भी इससे एक प्रकार से बेहतर और अच्छा करने में हेल्प मिल सकती है इन से आंकड़ों से सही। और साथ ही साथ जो है तो राजकोषीय आशंका है तो उससे इतर जो सरकार को जो है तो कटौती के निर्णय के साथ साथ अन्य जो है तो जैसे ढांचागत सुधार हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। उदाहरण के तौर पे कह सकते हैं कि इसमें से जो है तो भूमि सुधार हो गया, भूमि सुधार के मामलों में सरकार को बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ जो है तो श्रम सुधार है, क्योंकि ये जो है तो हमारे जो आर्थिक कारोबार के उस पर जो है तो एक प्रकार से बहुत ही बड़े बाधक हैं, बाधक के रूप में उभरते हैं, जो कि भूमि सुधार हो गया, श्रम सुधार, तो ये हमारे कारोबार को की जटिलता जो है तो उसको बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो इन इन दिशाओं में भी सरकार को मतलब कि काम करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, तभी जाकर के अच्छा प्रतिस्पर्धी माहौल क्रिएट होगा। तो इस आर्टिकल में इतने ही, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। ये जो है तो संवैधानिक अदालत को संवैधानिक अदालत बन गया उच्चतम न्यायालय, एम जे एंटनी जी का आर्टिकल है। इन्होंने ये जो वर्तमान में जैसे कि सुप्रीम कोर्ट इतना तेज़ी से जो केसों का निपटान कर रही है, जो कि बहुत ही मतलब कि कई साल पुराने केस पेंडिंग है या उनमें मतलब कि काफ़ी संवेदनशील मामले भी देखने को मिले, तो उन केसों में भी बहुत जल्द सुनवाई करने के लिए मतलब कि सुनवाई हो रही है। तो इसी पे ये राइटर ने यहाँ पास इन्हीं मतलब सरकार की सुप्रीम कोर्ट की इसी इनिशिएटिव को उन्होंने संवैधानिक अदालत बना दिया है, मतलब संवैधानिक अदालत का नाम दे दिया है कि जैसे कि हमारे जो है तो अयोध्या मामले की सुनवाई हो रही है तो उसमें मतलब कि एक लिमिटेड समय में मतलब सरकार सुप्रीम कोर्ट काफ़ी तेज़ी से कर रही है। वहीं जो जम्मू कश्मीर वाला मामला है तीन सौ सत्तर सरकार द्वारा ख़त्म किया गया, तो उसमें भी जो है तो याचिका को सुनवाई सरकार सुप्रीम कोर्ट कर रही है। तो यानी कि एक प्रकार से इतने जो तो संवैधानिक रूप से इतने संवेदनशील मामले हैं तो उनका जो निपटारा कर रहे सुप्रीम कोर्ट, निश्चित तौर पर एक प्रकार से अच्छा संदेश भी कहा जा सकता है न्याय क्षेत्र पे सुप्रीम कोर्ट का। तो यदि इस तरह सुप्रीम कोर्ट इसी तरह मतलब कि मतलब बेहतर तरीके से प्रोडक्टिविटी ढंग से काम करेगी तो निश्चित तौर पे जो इतने सारे केस पेंडिंग हैं तो उनको मतलब कि बहुत ही जल्दी उनका निपटारा हो सके, हो जाएगा। और साथ ही जैसे कि इसके लिए कुछ मतलब कि आशंक, कुछ ऐसे भी मतलब कि आशंकाएँ व्यक्त की कि ये जो तीव्रता इस प्रकार से आना उसके पीछे या तो कुछ राजनीतिक माहौल हो सकता है, या कि जो है तो हमारे चीफ जस्टिस हैं तो वो उनके रिटायर होने की वजह से रिटायर होने वाले हैं तो उसके कारण भी शायद इस प्रकार से तेज़ी देखी, देखने को मिल रही है। लेकिन कोई भी कारण हो जो है तो जो संवैधानिक मामलों की जो छोटी सुनवाई कम समय में यदि कोई केस हो जाता है, सुनवाई उसकी हो जाती है तो उसी को ज़्यादा बेहतर माना जाता है। तो निश्चित तौर पे इस दिशा में शायद है कि सुप्रीम कोर्ट का ये अच्छा सराहनीय कदम हो सकता है। और जैसे कि इसमें सर किया भी है कि लिमिटेड समय में अयोध्या मामले में इतने सारे जो एविडेंस इकट्ठे करके और उसको आठ भाषा में जो एविडेंस थे उनको लगभग लगभग बीस हज़ार पृष्ठ के थे, उसको अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करवा करके इतना जल्दी मतलब कि दो महीने में उसको निपटारा करने के लिए किया जा रहा है, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव ही कहा जा सकता है। जबकि जो इसके उलट ये देखा जाए कि जो केशवानंद भारती का मामला था उसमें लगभग सात महीने का समय लगा था, इतना ज़्यादा मतलब कि टाइम लगा उस मामले में। जबकि ये जो है कि मतलब कि बहुत ही कम इसको मतलब लचरता कहा जा सकता है कि इतना समय लग सक लग जाता था। तो इसमें मतलब कि उसी के प्रतिकूल देखा जाए तो मतलब कि एक प्रोडक्टिविटी यहाँ पास बढ़ रही है, तो एक सकारात्मक ही मैसेज जा सकता है, कह सकते हैं। जबकि यहाँ पर यदि हम यहाँ पर तुलना यदि की जाए अमेरिका के हाई सुप्रीम कोर्ट से, तो वहाँ पर जो है तो लगभग आधे घंटे का ही समय मिलता है कोई भी पक्ष रखने के हो, और उसके बाद तो टाइम ओवर हो जाता है। तो मतलब वहाँ पास कम समय में भी जल्दी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी वहाँ पास देखने को मिल सकती है टाइम टाइम बाउंडेशन के हिसाब से। लेकिन यहाँ पास कुछ ऐसा, लेकिन यहाँ पास जैसे कि कुछ इम्प्रूवमेंट के साथ जो है तो न्यायाधीश जो है तो इनकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है, जैसे कि उसमें से तकनीक का प्रयोग करके या कि कुछ मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करके ना आगे आने वाले समय में, साथ ही कुछ शोध प्रकोष्ठ वगैरह से भी इससे हैं तो निश्चित तौर पे ये जो है तो हमारी जो केस पेंडिंग पड़े हैं तो उनकी जो सुनवाई की जो प्रक्रिया है तो उसमें काफ़ी तीव्रता देखने को मिल सकती है और उसमें निश्चित तौर पे केसों को कम करने में काफ़ी हेल्प मिल जाए मिल सकती है। जो उन्नीस सौ अंठावन में सर्वोच्च न्यायालय का जो सर्वोच्च न्यायालय जब स्टेबलाइज हुआ था मतलब कि नई उस पर बिल्डिंग में, तो उस समय जो है तो केवल आठ ही न्यायाधीश थे, आठ न्यायाधीश हुआ करते थे यहाँ पर। तो जो वे संवैधानिक मामलों पे जो है तो बहुत ही कम समय में और तीव्रता के साथ फैसला सुनाते थे, यानी प्रोडक्टिविटी उन्नीस सौ अंठावन की तुलना की गई अब से, तो तब जो है तो इतना तीव्रता से सुनवाई होती थी। और जब जो कि वर्तमान में थर्टी फोर पद हो चुके हैं न्यायाधीशों के, तो अब उनमें जो है तो कुछ मतलब कि कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा तब की अपेक्षा की जाए तो अब मामले मतलब काफ़ी ज़्यादा डिले उनमें हो रहा है। तो मतलब कि प्रोडक्टिविटी में कहीं ना कहीं कमी वर्तमान समय में देखी जा रही थी। तो उसी संदर्भ में जैसे कि ये ढाई सौ से अधिक जो संवैधानिक मामले तो पाँच न्यायाधीशों के पीठों को भी अभी हाल में जो है तो सौंपा गया है। तो ये मतलब कि कह सकते हैं कि कुछ सरकार सुप्रीम कोर्ट जो है तो हमारी काफ़ी मतलब कि केसों को जो पेंडिंग केस है तो उनको प्रोडक्टिविटी बढ़ा मतलब उनको जल्दी से निपटान में भी यहाँ पास कह सकते हैं कि कुछ मतलब प्रतिबद्ध दिख रही है, क्योंकि तीव्रता से इस तरह जिस तरह से वो निर्णय ले रही है तो। और यहाँ पास तो कुछ ऐसे ही मामले जो कि उन्नीस सौ बानवे से अंतिम सुनवाई के लिए जो तैयार थे, पेंडिंग थे, कुछ ऐसे हैं जो उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल के समय जो संवैधानिक संशोधन के बाद जो संपत्ति का अधिकार है, औद्योगिक विवाद अधिनियम है, तो उनकी उनकी उद्योग की परिभाषा संबंधित उस तरह के मामले भी पेंडिंग अभी कब के बहुत पुराने मामले भी पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो इसमें से जो है तो कह सकते जो ये नौ न्यायाधीशों की जो पीठ है उनको भी कुछ बहुत ही ऐसे फैसले हैं कि उसके लिए मतलब कि सरकार सुप्रीम कोर्ट मतलब इनिशिएटिव ले रही है। अब यहाँ पर जो है तो कई न्यायविद हैं तो उनकी ऐसी दलील है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है, सर्वोच्च न्यायालय को केवल कानून की व्याख्या से जुड़े सवाल पर ही सुनवाई करनी चाहिए। हालांकि अब ये तो निश्चित रूप से अपेक्स कोर्ट है तो टॉप में यहाँ पास मतलब कि जितने लिमिटेड ही और अच्छे से थे जो ज़्यादा मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी केस है वही वो संवैधानिक संबंधित मामले हैं तो वही यदि केस आएंगे तो वहाँ पास केसों का भार भी कम होगा और उसकी जो है तो सुनवाई में भी थोड़ी प्रोडक्टिविटी देखने को मिलेगी। तो यही उनका मतलब कि कहना है कि जो ऐसे ही मामले जाएँ सर्वोच्च न्यायालय में जो कि कानून की व्याख्या करने से संबंधित मामले ही हों, बाकी जो जैसे कि जो वर्तमान में केस जा रहे हैं तो उसमें बहुत ही मतलब कि छोटे छोटे मामले हैं, जैसे बंटवारे में प्रोन्नति वगैरह हो गई, किराया, सामान्य अपराध से जुड़े संबंधित मामले, तो ये मामले तो छोटे न्यायालयों में भी सॉर्ट आउट हो सकते थे। तो उसमें यहाँ पास आकर के फालतू में मतलब कि केस का बोझ बढ़ाने से कोई मतलब नहीं मिलता है। और यहाँ पास इसके लिए ज़रूरत ये है कि कुछ संवैधानिक संशोधन हो जाए जिससे कि कुछ इस तरह के मामले सुप्रीम कोर्ट में ना पहुँच पाएँ, पहले ही सॉर्ट सॉर्ट आउट हो जाए, छोटे छोटे मामले हैं। तो ये भी अब संभव है वर्तमान राजनीतिक स्थिति को देखा जाए तो। तो ये मतलब कि कह सकते हैं कि ये संशोधन भी एक प्रकार से न्यायिक प्रक्रिया को उसको उसमें तीव्रता लाने के लिए एक प्रकार से सकारात्मक भूमिका निभा सकता है। और वहीं जो है तो उच्चतम न्यायालय ने जो है तो अलग अपील अदालत गठित करने का भी एक फ़ायदा यहाँ पास बताया है कि जैसे ऐसी अदालतों को देश के विभिन्न हिस्सों पर गठित करना किया जा सकता है। ये अपील अदालतें हैं कि उनको देश के विभिन्न हिस्सों पर गठित कर दिया जाए जिससे कि जो बहुत से मामले पेंडिंग पड़े हैं तो उनको भी आसानी से और जल्दी से निपटाया जा सकता है। जैसे कि बहुत से ऐसे जैसे दक्षिण के देश, दक्षिण के राज्य वगैरह हैं और जो पूर्वोत्तर के हैं तो उनकी ऐसी शिकायत रही है कि जो सर्वोच्च न्यायालय वहाँ पास अपील वगैरह करना बहुत ही ज़्यादा खर्चीला है, काफ़ी उबाऊ थकाऊ भी है, कि इतनी जटिलता महसूस करते हैं कि ये मतलब कि प्रकार से आम लोगों से काफ़ी दूर है, तो उनकी ये शिकायतें भी दूर हो जाएंगी यदि अलग से अपील अदालत गठित हो जाएगी तो। तो ये भी एक प्रकार से एक सकारात्मक दृष्टिकोण हो सकता है यदि इस तरह की वो कि कदम उठाए जाएँ तो।
साथ ही जैसे कि कई विधि आयोग भी इस प्रकार की सिफारिश कर चुका है ना, और न्याय लेकिन जो न्यायाधीश वगैरह लोग हैं तो वो इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं। उनका ऐसा मानना है कि ऐसा यदि कर दिया जाएगा तो जो सर्वोच्च न्यायालय है तो उसकी जो एकात्मक चरित्र है तो वो ख़त्म हो जाएगा, एकात्मकता उसकी नष्ट हो जाएगी, उनका ऐसा ऐसी दलील है। लेकिन जो सर्वोच्च न्यायालय है तो उससे अपील पर जो सुनवाई का अधिकार लेने और उसे केवल संवैधानिक सवालों पर जो सुनवाई तक सीमित रखने से उसके कामकाज में सुधार तो निश्चित तौर पे ही आएगा ना, वो उसमें मतलब उसकी प्रोडक्टिविटी तो बढ़ेगी। और यदि इस तरह के कदम उठाए जाएंगे तो इससे निश्चित तौर पे जो है तो न्यायालय का जो है तो सम्मान बढ़ेगा, उसके प्रति लोगों का और विश्वास ज़्यादा प्रगाढ़ होगा। तो इसलिए जो है तो सर्वोच्च न्यायालय को इस तरह के जो कदम हैं तो सेल्फ से मतलब खुद से ही उठाने की ज़रूरत है, ना कि किसी जब राजनीतिक दबाव हो तो उससे ज़्यादा उससे उसकी बजाय इस तरह की मुहिम जो है तो सुप्रीम कोर्ट को स्वयं ही करने की ज़रूरत है। तब निश्चित तौर पे हमारी न्यायिक प्रक्रिया है तो काफ़ी ज़्यादा सुदृढ़ और सुव्यवस्थित तरीके से तथा तीव्रता के साथ मतलब कि एक सही उस पर चलेगी। तो इस आर्टिकल में इतना ही। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। ये आर्टिकल जो है हमारी बंजर भूमि से संबंधित आर्टिकल है। हाल में भी जो तो हमारे U N C C D convention भी हुआ था यहाँ पास अपने भारत में ही हुआ था। तो इसमें कुछ आंकड़े मतलब कि अच्छे आर्टिकल अच्छे आंकड़े भी यहाँ पर दिए गए हैं, तो जो कि कुछ देखते हैं यहाँ पास। जैसे कि ए, हमारे देश में जो है तो जैसे खेती का स्तर है तो लगातार कम होता जा रहा है। पहले जो जीडीपी का लगभग फिफ्टी फोर परसेंट यहाँ पास मतलब कि योगदान हुआ करता था कृषि का, जो कि आज वर्तमान में जो है तो लगभग चौदह से पंद्रह परसेंट रह गया है। तो इस प्रकार से देखा जाए कि समय के हिसाब से यह तो खेती का जो दायरा है तो प्रकार से कम होता जाता रहा और साथ ही साथ जो खेती है तो मुनाफे का वो नहीं रह गया है, एक प्रकार का घाटे का सौदा हो गया है। ये समस्या बहुत ही ज़्यादा गंभीर मानी जा सकती है क्योंकि खेती में इतने ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं और इस तरह तो फिर प्रकार से ये बहुत ही चिंता का विषय है। साथ ही साथ समस्या इसकी कुछ एक मूल कारण ये हैं कि जैसे कि जो शहरीकरण काफ़ी तीव्रता के साथ बढ़ रहा है, साथ ही साथ जो ग्रामीण इलाके हैं तो उनमें भी जो रिहायशी इलाके हैं तो उनका भी काफ़ी ज़्यादा विस्तार हो रहा है। तो इस वजह से जो है तो जो खेती योग्य जो ज़मीन है तो उसका रकबा जो है तो संकुचित होता चला जा रहा है, मतलब कम होता जा रहा है। तो इससे है तो निश्चित तौर पे चिंता बहुत ही ज़्यादा चिंता का ही विषय है कि यदि इसी तरह की स्थिति बनी रही कि खेती योग्य ज़मीन कम होती चली गई तो फिर तो मतलब कि हमारी जो फूड सिक्योरिटी की बहुत ही ज़्यादा चिंता का फूड सिक्योरिटी जो है तो बहुत ही ज़्यादा प्रकार से वो हो जाएगा, उसमें भी संकट उत्पन्न हो सकते हैं। तो इस ये जो है तो अनाज अन्न उत्पादन की जो समस्या है तो भविष्य में देखने को मिल सकती है इसी तरह की स्थितियाँ यदि बनी रही तो।
हालाँकि यहाँ पास आर्टिकल में बताया गया जैसे कि देश में खेती के लायक ज़मीन की कमी नहीं है, यहाँ ज़मीन तो है लेकिन समस्या ये है कि वो जो ज़मीन है तो उसका जो बड़ा भूभाग है तो बंजर बंजर है ना। तो बंजर है तो निश्चित तौर पर उसकी फर्टिलिटी नहीं होती, मतलब एक प्रकार से वो उपजाऊ नहीं है, किसी भी उपयोग की नहीं उसमें किया जा सकता है। लेकिन जो ज़मीन के बंजर होने का जो गंभीर असर जो है तो बंजर तो ज़मीन है ही, साथ ही साथ वो तो पानी की जो उपलब्धता है उसको भी प्रभावित करती है। तो निश्चित तौर पे मतलब कि ये जो है तो एक प्रकार से बहुत ही बड़ी समस्या इसको कहा जा सकता है हमारे मतलब कि उसमें पर्यावरण के दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो ना। और वहीं जो हमारे ये जो U N C C D convention हुआ था तो हालाँकि वो भी इसी उस पर इंडिकेट कर रहा था कि मतलब कि जो बंजर भूमि है तो उसको कैसे उर्वर भूमि में कन्वर्ट किया जाए ना। तो इस दिशा में काफ़ी मतलब कि काफ़ी कुछ किए जाने की भी वो थी। और वहीं जो है तो आर्थिक गतिविधियों में ये चर्चा हालाँकि हो रही है कि जो आंकड़ों से विकास की जो रफ्तार है उसका अंदाज़ा परोसने के क्रम में जो भूमि के बंजर होने उससे पैदा होने वाली समस्याओं का आकलन पीछे छूट जाता है। यानी कि जैसे कि यहाँ पर से इकोनॉमी की इकोनॉमी की उस पर जो है डाटा के उस पर हम जो है तो अपनी जो इन्वायरमेंट है तो उससे समझौता कर लेते हैं ना। उनकी समस्याओं को हम सही तरीके से आकलन नहीं करते हैं, उनको नज़रअंदाज कर देते हैं और जिससे कि भविष्य में उसके दुष्परिणाम सामने आते हैं। तो इन चीज़ों पे भी विशेष तौर पे ध्यान देना चाहिए। हालाँकि यहाँ पास हमारे मतलब कि प्रधानमंत्री जी हैं तो इस मामले को लेकर काफ़ी गंभीर भी हैं। उन्होंने काफ़ी कुछ जैसे कि कदम भी सरकार ने काफ़ी कुछ इस दिशा में उठाए भी हैं मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए। तो हालाँकि U N C C D की जो एक सभा थी तो उसमें कहा भी गया है कि 2015 और 17 के दौरान भारत में पेड़ और जंगल के दायरे में करीब आठ लाख हेक्टेयर की बढ़ोतरी हुई है कि बहुत ही मतलब कि एक प्रकार से भारत के लिए एक सकारात्मक इसको माना जा सकता है। बहुत ही अच्छे मतलब कि परिणाम देखने को मिल सकते हैं। इससे क्या है कि जो बंजर ज़मीन थी उसको उपजाऊ बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। साथ ही उन्होंने यह भी घोषणा की है कि अब से ले अब से लेकर के लगभग 2030 तक भारत जो अपनी ज़मीन का लगभग 2.6 हेक्टेयर जो है तो उसको मतलब कि जो अभी 2.1 करोड़ हेक्टेयर है रकबा कृषि का, तो उसको बढ़ा कर के भारत जो है तो 2.6 हेक्टेयर करेगा। यानी कि जो बंजर भूमि है तो उसको उपजाऊ बनाने की दिशा में भी सरकार प्रतिबद्ध है। तो इन्होंने ये मतलब कि सर हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी उस पर घोषणा की है। साथ ही जो ये तो ये जो सरकार की प्रतिबद्धता है तो इससे जो है तो जलवायु परिवर्तन है या जैव विविधता है या भूमि क्षरण है, इन इन चुनौतियों से जो है तो सामना करने के लिए एक प्रकार से एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका ये चीज़ें निभा सकती हैं।
लेकिन समस्या ये भी है कि जैसे कि प्लास्टिक काफ़ी ज़्यादा इसके लिए एक प्रकार से बहुत ही खत, बड़ा खतरा बनकर के उभरा है। ये बहुत ही ज़्यादा प्लास्टिक के उपयोग से जो है तो हमारी जो ज़मीन की उपजाऊपन भी उससे प्रभावित होती है, साथ ही उससे जल की भी मतलब कि संरक्षण में बहुत ही ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो इसके इस्तेमाल पर भी इन्होंने मतलब कि हालाँकि हमारे सर यहाँ पास दो अक्टूबर को सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने की बातें मतलब कि एक प्रकार से सरकार की घोषणा है, प्रतिबद्धता भी है, तो उसको सरकार ने मतलब कि उसकी दिशा में पर्याप्त कदम भी उठा रही है। तो इसमें भी चिंता व्यक्त की है कि इसके यूज़ पर भी मतलब कि वैश्विक दृष्टिकोण से भी इसको देखने की ज़रूरत है। तो इस पे भी लोग मतलब कि और देशों को भी कदम उठाने की ज़रूरत है। लगभग दो साल पहले एक अध्ययन भी आया था, तो उसमें भी उसके मुताबिक जो है तो भारत के लगभग तीस फीसदी ज़मीन बंजर होने की कगार पे है। ये बहुत ही मतलब कि एक प्रकार से चिंता का विषय है कि लगभग तीस फीसदी ज़मीन जो है तो बंजर की, बंजर होने की कगार पे है। तो ये जो है तो भारत के पर्यावरणीय दृष्टिकोण से या कृषि दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं एक प्रकार से चिंता का ही विषय है। लेकिन इन समस्याओं से निपटा भी जा सकता है यदि हम समय से सचेत हो जाएँ तो। जैसे कि कुछ टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके, है ना, उसका टेक्नोलॉजी के प्रयोग से साथ ही साथ जो है तो हम अपनी जो बंजर ज़मीन है तो उसको खेती योग्य पेड़ पौधे लगा कर लगाने लायक बना सकते हैं उसको, तो जिससे कि जो है तो काफ़ी मतलब कि एक प्रकार से बेहतर ही होगा। और वहीं जो है तो हम, हमें ये भी ज़्यादा जानने की ज़रूरत है कि जो विकास के नाम पर हम अपने जो है तो पर्यावरण या वन क्षेत्र उनसे समझौता ना करें, बल्कि उनका भी एक बेहतर तरीके से उनका आंकड़ा आकलन कर लिया जाए कि इसके नकारात्मक और सकारात्मक परिणाम क्या होंगे, तभी इन चीज़ों पे बेहतर तरीके से हम पर्यावरण संरक्षण की दिशा में अच्छे कदम उठा सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों चीज़ को समन्वित दृष्टिकोण से देखने की ज़रूरत है कि इकोनॉमी भी उस इकोनॉमी भी ठीक से चले और साथ ही साथ हमारे पर्यावरण को भी उससे कोई ज़्यादा हानि ना हो, तब बेहतर तरीके से संतुलन स्थापित करने पर इन चीज़ों से हम निपट सकते हैं। और साथ ही जब बंजर भूमि को जो उपजाऊ बना दिया जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा एक प्रकार से जल संकट से भी इससे निजात मिल सकती है, साथ ही खाद्य समस्या भी ज़्यादा सार्ट आउट हो सकती है ना, क्योंकि बड़ा कृषि रकबा भी बनेगा तो इससे अपने अन्न मतलब उत्पादकता मतलब कि अन्न भी काफ़ी ज़्यादा पैदावार भी बढ़ेगी। तो हालाँकि जो है तो हाल के भारत में भारत और दुनिया सहित जैसे समस्याएँ भी कुछ देखने को मिले कि जल समस्या ज़्यादा बहुत ही गंभीर समस्या बनकर के उभरी थी। तो ये एक प्रकार से भविष्य के लिए गंभीर चेतावनी भी है। तो इसलिए इस दिशा में सरकार और वैश सर भारत और वैश्विक दृष्टिकोण से भी इस दिशा में कदम उठाने की ज़रूरत है। तो बस आज के इस आर्टिकल में इतना ही दोस्तों। इस वीडियो को लाइक करें, subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।